Welcome to Indian solfege. तो how to play melody with chords के इस सेशन में भी हम लोग करने वाले हैं फोर कॉर्ड्स एक्सरसाइज। लेकिन आज की इस एक्सरसाइज में हम लोग जो दो माइनर कॉर्ड्स रह गए हैं उसको यूज़ करेंगे, right? D minor and E minor, okay. और यह एक्सरसाइज भी हम लोग फाइव फिंगर स्केल में ही करने वाले हैं, बट थोड़ा सा चेंज है मेलोडी में, राइट? तो सबसे पहले मेलोडी फटाफट देखते हैं, okay. C D E F G F E D, आपको फिर दोबारा जी एफ ई डी यही पार्ट दोबारा लेना है, G F E D and C D F, C D E F. So अब आपका फाइव फिंगर एक्सरसाइज जो होगा इस तरह से चलेगा, राइट? थोड़ा सा चेंज है बस, okay. Again C D E F G F E D, now reverse G F E D C D E F, that's it, right. और इसके साथ चलिए हम लोग कॉर्ड्स देखते हैं कौन सा यूज़ करने वाले हैं। इसके साथ हम लोग कॉर्ड्स यूज़ करने वाले हैं, already written here C major, you already know C E G, okay. Then G major भी है तो जी बी डी दोनों तरफ हम लोग यूज़ करेंगे, यहाँ भी यूज़ कर सकते हैं और यहाँ भी यूज़ कर सकते हैं, right? G B D, then F major, right, F A C, okay, यहाँ भी प्ले कर सकते हैं। You already already know this chords, right? तो हम लोग एक माइनर कॉर्ड यहाँ पर ऐड करने वाले हैं, वो है E minor chord, right? E minor chord क्या बनेगा? बिल्कुल उसी तरह क्या बनेगा, ई अल्टरनेट आपको कर देना है, एफ छोड़ा तो जी, ए छोड़ा तो B. This is E minor chord, right? यानी क्या हो गया, E plus G plus B, right? E plus G plus B, E minor chord, okay. और यहाँ भी बजा सकते हैं इसे E G B, E minor, okay, E minor chord, okay. Major minor मैं ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूँ। जो सी मेजर स्केल है, जो वाइट कीज़ है, उसमें तीन ही मेजर कॉर्ड्स बन सकते हैं। आप हमेशा ये इसको याद रखिएगा। सी मेजर में तीनों वाइट की होगा, एफ मेजर इसमें तीनों वाइट कीज़ होंगे, जी मेजर इसमें भी तीनों वाइट कीज़ होंगे। लेकिन इसके अलावा जो तीनों डी माइनर है, इस ये जो है ये कॉर्ड है, है ना, तो ये माइनर होगा। तीन ही मेजर हो सकते हैं, सी जी एफ। बाकी अगर वाइट कीज़ हैं that's minor, D minor, E के साथ भी होगा ई माइनर, ओके। और एक डिमिनिश बनता है, sorry A minor here, ए माइनर भी बनता है ऑलरेडी नो, और ये बी बी जो है सेवेंथ जो होता है वो डिमिनिश होता है, जिसके बारे में ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, राइट। चलिए अब इसको यूज़ करते हैं इस एक्सरसाइज के साथ इन चारों कॉर्ड्स को। सबसे पहले हम लोग यूज़ करेंगे सी कॉर्ड, राइट। यहाँ पर ऑलरेडी जी कॉर्ड यूज़ करेंगे, सेम नोट आ रहा है, इसका रिलेटिव माइनर हो जाएगा। जी का रिलेटिव माइनर होता है ई माइनर, नॉलेज के लिए इसको मैं बाद में एक्सप्लेन करूँगा क्या होता है, बट आपको याद रखें जी का रिलेटिव माइनर ई माइनर होता है। ओके, ई माइनर, और यहाँ पर हम लोग यूज़ करेंगे एफ मेजर। तो आज का एक्सरसाइज हमारा होगा ये। Let's start. सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, कॉर्ड्स को लेफ्ट साइड प्ले करेंगे। ओके, चलिए C D E F, then G chord, G F E D, then E minor, G F E D, then F chord, C D E F, right. Again C D E F G F E D G F E D C D E F. That's it. बहुत ही सिंपल एक्सरसाइज है। ओके, फिर इसको आप आगे ट्राई कर सकते हैं। इस तरफ सी जो आपको पोजीशन है उसे राइट साइड प्ले करने के, राइट हैंड को आगे ले जाइए, C D E F G F E D G F E D, then C D E F. Very simple. ठीक है, चलिए let's try with the metronome. आप इसको मेट्रोनोम के साथ, आज मैं हंड्रेड टेम्पो ले रहा हूँ, हंड्रेड टेम्पो पे इसको ट्राई करेंगे, right. G chord, E minor, F major, C major, G major, E minor, F major. आगे भी देखते हैं।
Right, okay. अब फिर आप इसको उल्टा भी ट्राई कर सकते हैं। लेफ्ट हैंड से आप मेलोडी प्ले करेंगे, राइट हैंड से chord. Let's try this. Correct. So ये था आपका फर्स्ट एक्सरसाइज। ओके, चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज जिसमें हम लोग डी माइनर यूज़ करेंगे, राइट। थोड़ा सा मेलोडी में चेंज करेंगे। ओके राइट, इसकी मेलोडी हम लोग कुछ करने वाले हैं। जो फाइव फिंगर स्केल था, एक्सरसाइज था, उसी को उलट पुलट के नई मेलोडी बना रहे हैं, right. G F E D C D E F, again C D F, C D E F and this one G F E D. Okay, let's add the chord. अब जो इसमें कॉर्ड हम लोग यूज़ करने वाले हैं that's is D minor भी ऐड करने वाले हैं। ये तीनों कॉर्ड्स तो रहेंगे ही, इसके साथ साथ डी माइनर कॉर्ड हम लोग यूज़ करेंगे, D plus F plus A, right. Okay, that is D plus F plus A. Okay, D minor chord, D minor chord क्या होगा? D here, little finger D, D आपको रखना है लिटिल फिंगर यहाँ पे, और उसके बाद आपको अल्टरनेट बिल्कुल same way F alternate A, that is a D minor chord. You can play here here D F A, right. चलिए इसमें अब कॉर्ड ऐड करते हैं। आपको जी पे प्ले करना है, C Okay, यहाँ हम लोग करेंगे प्ले एफ, यहाँ पे हम लोग करेंगे D minor. In the same way F का जो रिलेटिव माइनर होता है डी माइनर होता है, सेम मेलोडी है, यहाँ भी सेम मेलोडी मेलोडी है, तो इंटरचेंज कर सकते हैं, कॉर्ड को रिप्लेस करेंगे डी माइनर से। सो ये डी माइनर एंड यहाँ पे हम लोग करेंगे जी मेजर, राइट। चलिए पहले मेलोडी थोड़ा देखते हैं। G F E D C D F, right? G F E D C D E F, then again C D F, C D E F, G F E D, right? ये सारे मेलोडीज मैं फाइव फिंगर एक्सरसाइज में ऑलरेडी करा चुका हूँ, राइट। आज हम केवल उसके साथ कॉर्ड अप्लाई कर रहे हैं, right. Again G F E D C D E F C D E F G F E D, right. Let's play with the chord. G F E D C के साथ F major, C D E F. Now again D minor, C D E F and G के साथ G chord, G F E D, right. C major, F major, D minor, G major, right. Try to play right side also. That's it. Okay, let's play with the metronome. Right, right side. Three, four.
Right. तो इसको बार बार प्रैक्टिस करना है आपको। Okay, also try with the left hand melody and right hand chord. Okay, one two three start. Correct. So simple exercise है। ओके, और इसमें हमने डी माइनर भी यूज़ किया, ई माइनर भी यूज़ किया, राइट। तो आपको छोटे छोटे बच्चों को इस तरह से एक्सरसाइजेस बना के देने पड़ेंगे। हर तरह के कॉर्ड का उनको एक्सरसाइज करना आना चाहिए, right. So they will be able to play with the chord, right. So मिलते हैं अगले लेसन में, राइट। कुछ ऐसे सॉन्ग करेंगे जिसमें डी माइनर और ई माइनर यूज़ किया है uh, किया गया है, अगले लेसन में करेंगे, राइट। I hope कि आपको यह लेसन अच्छा लगा होगा। Thank you very much.